फ्रेंड्स, आज हम टेट और सुपर टेट के लिए GS की कौन सी बेस्ट बुक है इस पर बात करेंगे। फ्रेंड्स, यह वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो इस वीडियो को आप पूरा देखें। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि फ्रेंड्स हमारे चैनल पर यूपी टेट, सी टेट और सुपर टेट की तैयारी हंड्रेड परसेंट सफलता की गारंटी के साथ कराई जाती है। तो फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। जैसा कि फ्रेंड्स आप थंबनेल में देख सकते हैं कि जो दो हज़ार उन्नीस का सुपर टेट का एग्ज़ाम हुआ था उसमें केवल जो है यहाँ पर फ्रेंड्स मैंने करंट अफेयर के प्रश्नों को शामिल नहीं किया है, केवल जो है GS के प्रश्न कुल चालीस प्रश्नों में से जो GS के प्रश्न थे उसमें चौबीस इसी बुक से फ्रेंड्स फंसे हैं। तो फ्रेंड्स यह एक बहुत ही बड़ी बात है कि एक ही बुक से कंपटीशन का इतना बड़ा पेपर जो है चालीस में से चौबीस प्रश्न इसी बुक से आ जाएं तो बहुत ही बड़ी बात है। तो फ्रेंड्स इसका मैं आपको सबूत भी दिखाने वाला हूं कि कौन-कौन सा प्रश्न इस बुक से फंसा। फ्रेंड्स पहले क्वेश्चन पे चलते हैं। यह साइंस से क्वेश्चन पूछा गया था कि खाने का नमक जो है किससे बनता है। इसका जो है राइट ऑप्शन जो मजबूत अम्ल और मजबूत क्षार से। फ्रेंड्स यह क्वेश्चन आपको बुक में दिखाते हैं कि बुक में यह क्वेश्चन देखिए हूबहू यही क्वेश्चन दिया था, सीधे सीधे इसी बुक से पूछ लिया गया है कि खाने का नमक बनता है मजबूत अम्ल और मजबूत क्षार से। फ्रेंड्स जैसा कि आप देख सकते हैं कि सीधे सीधे क्वेश्चन इसी बुक से पूछे गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा पूछा गया था कि ध्वनि तरंगों की प्रकृति होती है। इसका जो है राइट ऑप्शन अनुदैर्ध्य था। इसको जो है बुक में आपको दिखाते हैं कि देखिए यहाँ पर ये दिया गया है वायु में ध्वनि की तरंग कैसी होती है, अनुदैर्ध्य। जैसा कि आप देख सकते हैं फ्रेंड्स सीधे सीधे जो है सारे क्वेश्चन इसी बुक से जो है मिल रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था एक माइक्रान होता है। इसका जो है राइट ऑप्शन दस की पावर माइनस छः था। और यह हमारा जो है बुक में देखिए क्वेश्चन सीधे सीधे यही क्वेश्चन दिया गया है, एक माइक्रान प्रदर्शित करता है दस की पावर माइनस छः सेंटीमीटर की लंबाई को। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था हमारा कि वातावरण का वह क्षेत्र जिसमें ओजोन परत उपस्थित रहती है क्या कहलाता है। इसका जो है राइट ऑप्शन जो है ऑप्शन फोर था स्ट्रेटोस्फीयर। इसको आपको बुक में दिखाते हैं या बुक क्वेश्चन सीधे सीधे देखिए ये यहाँ पे दिया गया है कि जो है ओजोन परत मुख्यतः जहाँ अवस्थित होती है वह उसे क्या कहते हैं, स्ट्रेटोस्फीयर। जैसा कि आप देख रहे हैं फ्रेंड्स सारे क्वेश्चन लगभग इसी बुक से पूछे गए थे, तो यह बहुत ही बड़ी बात है। और नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था किसकी कमी से रतौंधी होती है। यहाँ पर इसका जो है राइट ऑप्शन विटामिन ए था। इसको जो है बुक में देखते हैं कि यह देखिए फ्रेंड्स कि रतौंधी जो है किसकी कमी से होता है, विटामिन ए की कमी से। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है नेक्स्ट क्वेश्चन था हमारा निम्नलिखित में से कौन सा कर्नाटक का लोक नृत्य है? यहाँ पर जो है इसका राइट ऑप्शन चौथा था यक्षगान। और बुक में दिखाते हैं आपको यह क्वेश्चन ये देखिए कि यक्षगान यहाँ पे जो है कहाँ का लोक नृत्य है? कर्नाटक का। सीधे सीधे जो है सारे क्वेश्चन लगभग फ्रेंड्स इसी बुक से पूछे गए थे। बहुत ही इंपॉर्टेंट है या आपके लिए बुक। और पूछा गया था कि मिर्जापुर प्रसिद्ध है, इसका जो है राइट ऑप्शन जो है कजरी के लिए। और बुक में आपको दिखाते हैं, ये देखिए मिर्जापुर जो है काय के लिए प्रसिद्ध है? कजरी के लिए। सीधे सीधे इसी बुक से सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि कथकली किस राज्य का प्रमुख शास्त्रीय नृत्य है? इसका राइट ऑप्शन केरल था। और बुक में दिखाते हैं आपको, यह देखिए सीधे सीधे जो है वह नृत्य जो केवल पुरुष कलाकारों द्वारा प्रस्तुत किया जाता है उसे कथकली कहते हैं और यह केरल के केरल में आयोजित किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है पूछा गया था कि बिट का विस्तृत रूप क्या है? फ्रेंड्स यह कंप्यूटर से संबंधित सारे क्वेश्चन थे, सारे क्वेश्चन एक बार मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, फिर इसके सारे आंसर देखिए। बिट का विस्तृत रूप क्या है, इसका ऑप्शन था राइट ऑप्शन बाइनरी डिजिट। और वी एल ई का विस्तृत रूप क्या है? Virtual learning environment. Next question था आईसीटी का उद्देश्य है, यहाँ पे जो है हमारे दोनों ऑप्शन सही थे। और स्पैम क्या होता है? अवांछित संदेश। और लास्ट क्वेश्चन था प्राइमरी मेमोरी कौन सी होती है, तो इसका राइट ऑप्शन रोम था। और फ्रेंड्स इन पांचों कंप्यूटर के पांचों प्रश्नों को जो है दिखाते हैं कि बुक से सीधे सीधे जो है पूछे गए थे, इसी बुक से आपको दिखाते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं कि स्क्रीन पे कि स्पैम पूछा गया था, जिसे जंक ईमेल भी कहते हैं। इसे देखिए फ्रेंड्स, ये इसे अवांछित मेल कहते हैं। और यह भी पूछा गया था कि स्पैम जो सामान्य रूप से अवांछित जंक ईमेल हो जाता है उसे क्या कहते हैं? स्पैम। यहाँ पे देखिए कि सीधे सीधे इसी बुक से और बिट का छोटा रूप क्या होता है, यहाँ पे जो है इसका राइट ऑप्शन था बाइनरी डिजिट, जैसा कि आप देख सकते हैं ये यहाँ से पूछा गया था। और नेक्स्ट आपको दिखाते हैं कि रोम एक कैसी मेमोरी है, केवल पढ़ने के लिए है। उसमें यही पूछा गया था कि इनमें से कौन प्राइमरी मेमोरी नहीं है। और नेक्स्ट पूछा गया था इसी बुक से आईसीटी का तात्पर्य है इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी। सीधे सीधे फ्रेंड्स जो कंप्यूटर के पांचों प्रश्न थे वो सारे इसी बुक से लगभग पूछे गए थे। और नेक्स्ट क्वेश्चन जाए हमारा जो है भारतीय स्वतंत्रता संग्राम से था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? इसका जो है राइट ऑप्शन बदरुद्दीन तैयब जी था। और बुक से आपको दिखाते हैं, देखिए सीधे सीधे प्रश्न यहाँ दिया गया है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष थे बदरुद्दीन तैयब जी। फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख रहे हैं कि अगर एक ही बुक से 40 में से 24 प्रश्न फंस जाएं तो फ्रेंड्स बहुत ही बड़ी बात है कि कंपटीशन का इतना बड़ा पेपर और एक ही बुक से सब फंस जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, साइमन कमीशन के विरुद्ध प्रदर्शन में लाठीचार्ज से लगी चोटों से किस नेता की मृत्यु हो गई थी? तो यहाँ पर हमारा राइट ऑप्शन लाला लाजपत राय था। और बुक से दिखाते हैं कि यह क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, लाला लाजपत राय घायल हुए थे साइमन कमीशन के विरोध में हुए लाठीचार्ज में। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा पूछा गया था, लोकसभा द्वारा पारित धन विधेयक को राज्यसभा विचार विमर्श करने के लिए अधिकतम कितने दिनों तक रख सकती है? इसका जो है राइट ऑप्शन चौदह दिन था। और यह बुक में आपको दिखाते हैं, देखिए सीधे सीधे यही क्वेश्चन दिया गया है कि लोकसभा द्वारा पारित धन विधेयक राज्यसभा द्वारा भी पारित मान लिया जाएगा यदि राज्यसभा द्वारा उस पर कोई कार्यवाही नहीं की जाती है चौदह दिनों तक। सीधे सीधे देख सकते हैं कि संविधान का भी क्वेश्चन इसी बुक से पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन था हमारा कि निम्नलिखित समुद्री धाराओं में से कौन सी अटलांटिक महासागर की धारा नहीं है? इसका फ्रेंड्स जो है राइट ऑप्शन पहला था अंगुलहास धारा। तो इसको देखिए ये बुक में जो है सीधे सीधे ये अंगुलहास धारा किस महासागर की है, तो यह जो है हिंद महासागर की है। सीधे सीधे सारे प्रश्न जो है आपके। और नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, नाथुला दर्रा भारत के किस राज्य में स्थित है? तो इसका राइट ऑप्शन सिक्किम था। और आपको बुक में दिखाते हैं कि यह देखिए सीधे सीधे बुक में भी दिया है कि नाथुला दर्रा कहाँ स्थित है, तो यह सिक्किम में स्थित है। फ्रेंड्स जैसा कि देख रहे हैं कि सारे क्वेश्चन लगभग इसी बुक से पूछे गए थे। भारत में गरीबी का आकलन किस आधार पर किया जाता है? इसका जो है हमारा राइट ऑप्शन प्रति व्यक्ति आय था। और आपको बुक में दिखाते हैं, देखिए फ्रेंड्स, किसी देश में जीवन स्तर प्रतिबिंबित होता है प्रति व्यक्ति आय से। ये आर्थिक विकास से संबंधित क्वेश्चन था। और नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, इनमें से भारत के संविधान सभा के पहले अध्यक्ष कौन थे? इसका जो है राइट ऑप्शन डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा था। और बुक में आपको दिखाते हैं कि यह बुक बुक से क्वेश्चन देखिए सीधा सीधा यह बुक से क्वेश्चन पूछा गया है, संविधान सभा की प्रथम बैठक की अध्यक्षता की थी तो doctor Sachchidanand Sinha. Next question पूछा गया था, काकोरी षड्यंत्र किस वर्ष हुआ था? इसका जो है राइट ऑप्शन 1925 था। और बुक में आपको दिखाते हैं, यह देखिए कि काकोरी षड्यंत्र केस हुआ था 1925 में। फ्रेंड्स देखिए सारे क्वेश्चन आपको इसी बुक से लगभग मिल रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन था, भारत में अवस्थापित होने वाला प्रथम राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? इसका राइट ऑप्शन जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान था। और बुक में आपको दिखाते हैं कि यह देखिए, भारत में स्थापित प्रथम राष्ट्रीय उद्यान जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान। फ्रेंड्स सीधे सीधे देखिए सारे प्रश्न जो मैं आपको सबूत के साथ दिखा रहा हूँ। देखिए GS पॉइंटर के ही सारे जो हैं फ्रेंड्स, ये लग 24 प्रश्न थे, कुल 24 प्रश्न थे जो कि सीधे सीधे GS पॉइंटर की बुक से ही पूछे गए थे। तो फ्रेंड्स यह बहुत ही बड़ी बात है कि कंपटीशन का इतना बड़ा पेपर 24 में सॉरी 40 में से 24 प्रश्न एक ही बुक से पूछ जाएँ तो बहुत ही बड़ी बात है। फ्रेंड्स अब मैं तो आपको जो है सजेस्ट करता हूँ कि आप जो टेट या सुपर टेट किसी की भी तैयारी कर रहे हैं तो आप इस बुक को ज़रूर जो है परचेज कर लें, क्योंकि यह आपके लिए रामबाण बुक है GS के लिए। जिन लोगों की GS कमज़ोर है वह इस बुक को पढ़ें और एक अच्छा स्कोर GS में करेंगे। तो फ्रेंड्स अगर वीडियो अच्छा लगा है तो आप लाइक ज़रूर करें। फ्रेंड्स आप लोग लाइक नहीं करते हैं और चैनल को सब्सक्राइब भी करें। और फ्रेंड्स मिलते हैं। तो फ्रेंड्स जैसा कि आपको मैंने 40 में से जो है चौबीस चौबीस प्रश्न सबूत के साथ इसी बुक से जो है मैंने आपको सारे प्रश्न दिखाए कि इसी बुक से पूछे गए हैं। फ्रेंड्स जो है यह जो है टेट और सुपर टेट के लिए आपके लिए GS की रामबाण बुक है। अगर आप इस बुक को पढ़ लेते हैं फ्रेंड्स तो आप GS में एक अच्छा स्कोर ज़रूर हासिल करेंगे। मेरी फ्रेंड्स आपसे यही राय है कि आप अगर टेट सुपर टेट की तैयारी कर रहे हैं तो आप इस बुक को ज़रूर परचेस कर लें, जिससे कि आप सुपर टेट में एक अच्छा स्कोर हासिल कर पाएँ। फ्रेंड्स जो है अगर वीडियो अच्छा लगा है तो आप जो है वीडियो को लाइक ज़रूर करें और फ्रेंड्स चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि फ्रेंड्स हमारे चैनल पर यूपी टेट, सी टेट और सुपर टेट की तैयारी हंड्रेड परसेंट सफलता की गारंटी के साथ कराई जाती है। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then tata bye bye, see you.